आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Which of the following is a gymnosperm? पूछा गया है कि चारों में से gymnosperm प्लांट्स कौन से होते हैं। तो जिम्नोस्पर्म्स ऐसे प्लांट्स होते हैं जहाँ पे नेकेड सीड्स पाए जाते हैं और यहाँ पे कोई भी फ्लावर जो है या फिर कोई भी फ्लावरिंग नहीं दिखाई देता है, और ऐसे प्लांट्स को ही यहाँ पे gymnosperm कहा जाता है, जो कि वुडी भी होता है और साथ में बहुत ज़्यादा हार्ड भी होता है। तो चलिए देखते हैं कि इनमें से कौन सा यहाँ पे gymnosperm है। तो मैंगो का बात किया जाए तो मैंगो में फ्लावर और फ्रूट दोनों प्रेजेंट रहता है, इसलिए इसको एंजियोस्पर्म के अंदर क्लासिफाई किया जाता है, जो कि, अ, फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं। वहीं गुआवा को देखा जाए तो गुआवा भी एंजियोस्पर्म्स में ही क्लासिफाई होते हैं, क्योंकि इनमें भी फ्रूट फ्लावर दोनों पाए जाते हैं। लेकिन साइकस का बात करें तो साइकस जो होते हैं ये नेकेड सीड वाले प्लांट होते हैं, जिसकी वजह से साइकस को जिम्नोस्पर्म्स हिसाब से कंसीडर किया जाता है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, जो साइकस है। वहीं ब्रिंजल का बात करें तो ब्रिंजल भी स्मॉल श्रब्स लाइक प्लांट होते हैं, जिसमें कि फ्लावर और फ्रूट दोनों पाया जाता है, जिसकी वजह से ब्रिंजल को हम लोग एंजियोस्पर्म हिसाब से ही कंसिडर करते हैं। तो जो करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे gymnosperm का वो हो जाता है साइकस, जहाँ पे नेकेड सीड पाया जाता है और यहाँ पे कोई भी फ्लावर प्रेजेंट नहीं रहता है, इसलिए हम लोग थर्ड ऑप्शन को ही यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।